संस्कृतियों के टकराव, विलय और प्रभुत्व की जानकारी है। इसमें मैंने आपको बताया था किस तरह एक सभ्यता दूसरी सभ्यता को ओवरलैप करने की कोशिश करती है। आपको मैं प्रेजेंट कंटेक्स्ट से समझाता हूं, राइट। अभी आप लोगों ने कितने लोग अवेयर हैं कि हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब जब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में गए तो उन्होंने बताया कि देखो किस तरह से, आज का भी अगर स्टेटमेंट आपने पढ़ा होगा तो एक्सपोज करने की कोशिश हुई है कि कनाडा जो अपने आप को फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करता है, इंडिया में एक मोस्ट वांटेड अपराधी है, उसको वो फ्रीडम ऑफ स्पीच में एक सीधा साधा प्लम्बर बताता, अपना नागरिक बताता और उसकी अभिव्यक्ति की आजादी की बात करता है, राइट। लेकिन वहीं पर उसकी ही संसद में कितने लोग इससे अवेयर हैं कि एक नाजी खड़ा होता है, नाजी जिसने यहूदियों का नरसंहार किया, मारा, होलोकॉस्ट किया, उसका सम्मान करता है। तो आप ये चीज देख रहे हैं, अमेरिका साथ दे रहा है। I-5 का जिक्र आया जिसमें जो है America, Canada, Britain, Australia, New Zealand, इनकी जो है एक चर्चा हुई, जहां पर इस तरह से जहां गोरे लोग, श्वेत लोग रहते हैं, तो वो क्या है, व्हाइट मैन्स बर्डन जो है, वो जो सुप्रीमेसी है व्हाइट लोगों की, वो उनका एक देश है। बड़े ध्यान से समझना इसको। कितने लोगों ने इसको पढ़ा, कितने लोग इसको लेकर अवेयर हैं कि हाँ कुछ ऐसा भी वहां हुआ, राइट। कितने लोग ये बात जानते हैं, चलिए बताइए। तो आपको समझ में आ रहा क्या हो रहा है कि एक तरफ अगर आप कोई नियम को पालन करते हैं, आप अभिव्यक्ति स्वतंत्रता की बात करते हैं, आप किसी भी चीज के बारे में बात करते हैं, तो एक चीज ये होना चाहिए कि आप किस रूप में आए हैं, क्या चीज कर रहे हैं, और जो आपके ह्यूमैनिटी के कॉन्सेप्ट हैं वो पूरी दुनिया के लिए बराबर होने चाहिए। अगर आप न्याय यानी जस्टिस को मानते हैं तो पूरी दुनिया के लिए बराबर होने चाहिए। लेकिन ऐसा कैसे हो गया कि भारत में जो वांछित अपराधी है वो आपका सम्मानित नागरिक है, पूरी दुनिया का जो अपराधी है नाजी, वो आपकी संसद में खड़े होकर स्टैंडिंग ओवेशन पा रहा है। तो ये बड़ा ही खतरनाक सिचुएशन है हमारे सामने, और ये सिचुएशन बताता है कि जब संस्कृतियां विद्रूप हो जाती हैं, यानी कि वो एक बहुत करप्ट प्रैक्टिस में हो जाती हैं, तो वो किस तरह से दूसरी संस्कृति के ऊपर हावी होने की कोशिश करती है। वो भारत पे मानवाधिकारों हनन का जो है वो बात करते हैं, वो कहते हैं कि भाई भारत में धार्मिक स्वतंत्रता नहीं है। वो वेस्टर्न कंट्रीज जो है एक साथ मिलकर वो I-5 का ग्रुप बना लेते हैं, वो घूम फिर कर, चाहे आप, उनको पता है कि सामने वाला सही है। भारत ने आज कहा कि किसी के साथ किसी देश में हस्तक्षेप करना हमारी संस्कृति का हिस्सा ही नहीं रहा है, ये बोला है, और उसके बावजूद भी ऐसी घटनाएं हो रही हैं। और उसके बाद वो जो है वो जब हमारे यहाँ से बोला गया कि आप हमें प्रूफ दो, तो प्रूफ भी नहीं दे पा रहे हैं, कह रहे हैं एविडेंस है, लेकिन वो दे नहीं रहे हैं। तो ऐसा कौन सा एविडेंस है जिसको तुम सामने रख नहीं सकते? तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो पर्सपेक्टिव होता है जो हमें और आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो ये जो सिंपल सा फंडा है कि उन्होंने अपने आप को एक सुपीरियर कल्चर मान लिया, इसके पीछे जो है मेंटालिटी जो है वो एक सुपीरियर कल्चर की, वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं एक्चुअली कि कोई और देश उभरे, कोई और देश बात करे। तो उन्होंने क्या किया, जो गोरे लोग हैं यानी श्वेत लोग हैं, उनको उन्होंने बताया कि ये सुप्रीम लोग हैं, ये पूरी दुनिया के सबसे जो है वो पावरफुल लोग हैं, सबसे उन्नत लोग हैं, इन्होंने ही पूरी मानवता को रास्ता दिखाया, और जो रंग के आधार पर जो नस्ल भेद होता है उसमें अफ्रीका, भारत के लोगों को, एशिया के लोगों को वो बहुत कमतर मानते हैं, वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं कि ऐसी कोई चीज है। तो ये बेसिकली क्या होता है, कल्चरल सुप्रीमेसी रखने की कोशिश होती है कि आप सांस्कृतिक रूप से किसी दूसरी सभ्यता के ऊपर हावी होने की कोशिश करो। मजेदार बात यह कि आजादी के कई सालों तक भारत इस मानसिक गुलामी का हिस्सा रहा। भारत मानता रहा कि one who is western that is modern. और इसमें हमारे जो हमारे नेता थे, हमारे जो हिस्टोरियन थे, उन्होंने हमारी ही हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट किया। जब आप पढ़ोगे, और जब उन्होंने डिस्टॉर्ट किया तो हम भारतीयों को शर्म आने लगी। मैं एक एग्जाम्पल और लूं, बोलो हाँ, तो एक बड़ा जीवन, तभी 2 दिन पहले का एग्जाम्पल लेता हूं और देखता हूं आप लोग मेरे साथ कितना अवेयर हो पढ़ने के लिए, राइट। मजेदार एग्जाम्पल लेता हूं और आंखें फटी रह जाएंगी। 2-3 दिन पहले नजर आपको, अब मुझे आप बताओ कि कर्नाटक के एक मंदिर को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया, बहुत लेट शामिल किया गया। तो आपने तो रट लिया होगा, कुछ लोगों ने तो पढ़ा ही नहीं होगा, ये पता नहीं कब वो पढ़ेंगे। कितने लोग इस खबर से अवेयर हैं? कर्नाटक के होयसल मंदिर को, होयसलेश्वर मंदिर को, ठीक है, वो होयसलेश्वर मंदिर है, उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला गया। कितने लोग अवेयर हैं इस खबर से? चलो अभी तुम्हें आज एक बहुत ताकतवर चीज बताता हूं। वीके यादव ने कहा मैं नहीं, तो मेरे साथ तो करंट अफेयर्स बहुत अपडेट रहना पड़ेगा। मैं हिस्ट्री पढ़ाते समय भी बहुत करंट अफेयर्स अपडेट रहता हूं, मैं करंट अफेयर्स के साथ हाईली अपडेट रहता हूं। तो हाँ जल्दी बताएं, करंट अफेयर्स तुम्हारी बहुत अच्छी हो जाएगी मेरे साथ। जल्दी जल्दी बताएं, कितने लोग अवेयर हैं इस खबर से? लो एक दो, आधे से ज्यादा क्लास तो उसको पता ही नहीं कि ऐसा कुछ हुआ भी। <laughs> तुम लोगों को पढ़ना सिखाना पड़ेगा कि पढ़ते कैसे हैं। चलो खैर, तो कर्नाटक में होयलेश्वर मंदिर जो है, होयसलेश्वर मंदिर, उसको जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाला गया। आप में से इसमें पढ़ लिया, ये मंदिर क्या है, ये मंदिर क्या है, उसकी खास बात क्या है, और क्या वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डाल देने से इसका महत्व अभी अभी बढ़ा है, राइट। जैसे किसी ने याद किया 42nd heritage में डाला गया है, वेरी गुड वेरी गुड, मुझे पता है, रिया ने बोला। लेकिन ये क्या है ये बताओ, इस मंदिर की खास बात क्या है, और वर्ल्ड हेरिटेज साइट में डालने से पहले क्यों नहीं हमें पता था? क्या वर्ल्ड हेरिटेज साइट विश्व धरोहर स्थल कोई बहुत बड़ी चीज है कि उसके आने के बाद ही हम भारतीयों को एक जो है विदेशी संस्था हमें कुछ दे रही है, यूनाइटेड नेशन, तो हम उस पर बहुत खुश हो जाएं? उससे पहले हमें जो है नहीं होना चाहिए। रुखसार ने कहा कि करंट अफेयर्स को रिलेट करने में दिक्कत हो रही, मेरे साथ खत्म हो जाएगी। करंट अफेयर्स तो तुम्हारा मास्टर, सुबह तुम्हें न्यूज़पेपर पढ़ के आना पड़ेगा।
करंट अफेयर्स कहां से कवर करें, बस ऐसे अब देखते जाओ मेरे साथ, मजा आएगा। मैं बहुत हाईली अपडेट रहता हूं। चलें अब शुरू करते हैं। जैद ने लिखा है मैंने पढ़ा था सर, अब जरा देखो क्या है। रोशन ने लिखा है करंट अफेयर्स के लिए क्या करें, पहले अपना इनर्शिया खत्म करो। पहले करंट अफेयर्स होता क्या समझो। इसके लिए त्रिभुवन सर बड़े सस्ते में एक कोर्स लेकर आ रहे हैं, अब कुछ दिन के लिए ज्वाइन कर लो उसको, ठीक है, बहुत कम 399 रुपए में वो सारा न्यूज़पेपर पर सब कवर करते हैं, उसको कवर कर लो, राइट। चलो आ जाओ। अब हमें क्या करना है, अब इस मंदिर की खासियत समझो बड़े ध्यान से। तुमने ये पढ़ लिया कि 42nd, ठीक है, ये हेरिटेज साइट हो गया होसलेश्वर मंदिर, लेकिन ध्यान समझो ये पूरा मंदिर जो है वो ग्रेनाइट पत्थरों से बना हुआ है और इसकी जो आश्चर्य है आने वाले समय में हमें पता चलेगा कि ये माना जा रहा है कि फ्यूचर टेक्नोलॉजी से बना हुआ है, जो टेक्नोलॉजी आज मिसिंग हो गई। भारतीयों के पास कुछ ऐसी बेस्ट आर्किटेक्चर छोड़ो, इसको जो ग्रेनाइट पत्थर बहुत कड़े पत्थर होते हैं, ठीक है, बहुत मुश्किल से ये जो है तैयार होते हैं। तो इसमें जो बात निकल कर आ रही है वो ये निकल कर आ रही है कि इसकी जो पिलर्स हैं, ठीक है, बहुत 10-10 मीटर ऊंचे पिलर्स हैं, इसके जो पिलर्स हैं उस पे लेथ मशीन होती है, बहुत हाई मशीन होती है, इसमें आप लकड़ी डालते हैं, तो हमारे पास अभी लकड़ी काटने की टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। तो उसमें क्या होता है, लगाते हैं जैसे वो पाए की डिजाइन बन जाती है, सब कुछ बन जाता है और बहुत तेजी से यूनिफॉर्म बनता है, क्योंकि ये जो कटिंग हुई है वो यूनिफॉर्म कटिंग हुई है, this is uniform, ठीक है, ये किसी औजार से नहीं काटा जा सकता, ये यूनिफॉर्म है। मतलब उसमें क्या है, ये पिलर जो है, पिलर को अगर क्रॉस सेक्शन करके देखोगे तो इसमें बहुत बारीक रिंग बने हुए हैं, बारीक रिंग बने हुए हैं, बारीक डिजाइन बनी हुई और यूनिफॉर्म डिजाइन है। समझो पहले, सिर्फ रट लेने से काम नहीं चलेगा। और इसमें बारीक डिजाइन बनी है जिसको लेथ मशीन, कौन सी मशीन बोलते हैं, लेथ मशीन से आज की डेट में लकड़ी पर बनाया जाता है। ग्रेनाइट पे तो अभी भी हम बनाना नहीं जानते, और भी छोटे छोटे लकड़ी के टुकड़ों पे हमें बनाना आता है। हम 10-10 मीटर के सिंगल स्टोन को लेथ मशीन से कट करने की हमारे पास आज टेक्नोलॉजी नहीं है। तो इसका मतलब है भारत के पास ऐसी क्या टेक्नोलॉजी थी। और उसमें एक मूर्ति है, उस मूर्ति के हाथ में एक ऐसा औजार है जो भविष्य का औजार हो सकता है, यानी वो फ्यूचर इंस्ट्रूमेंट को शो करता है। तो इस मंदिर में जो बेहतरीन कशीदाकारी की गई है, बेहतरीन जो आर्किटेक्चर का नमूना और आश्चर्यजनक, मतलब आज की डेट में धरती पर वो टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं है कि ग्रेनाइट पत्थरों को 10-10 मीटर के जो है वो खंडों को जो है वो इस तरह से काटा जाए। और सबसे बड़ी बात है, आज हम बॉल बेयरिंग जानते हैं जो घूमता है पंखे में जैसे घूमता है, पत्थर के अंदर पत्थर ढूंढ ही नहीं पा रहे हैं कि वो आखिर वो किस उस पर है और वो पत्थर पूरा घूम रहा है। एक्चुअली में जो मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बात कहता हूं, ठीक है, जैसे विकी यादव ने कहा उसको खराद मशीन कहते हैं, लेकिन खराद मशीन लकड़ी को काटता है जैसे इन्होंने बताया, लेकिन ग्रेनाइट पत्थर सबसे टफ पत्थर होता है, सबसे कड़ा पत्थरों में से एक माना जाता है, इग्नियस रॉक होता है ये, ठीक है, यानी आग्नेय चट्टाने हैं। और आप इसको देखो कि इसको, और वो भी 10-10 मीटर, सोचो कितना टनों टन वजनी होगा, कैसे वो घूमता होगा, कैसे उसकी कटिंग की गई होगी, और वो टेक्नोलॉजी गई कहां, वो टेक्नोलॉजी मिसिंग कहां है। तो ये जो सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट है ये भारत के लिए। अब करंट अफेयर्स में भारत के गौरव को जानने की कोशिश करो। हम भारतीय क्या इससे परिचित थे पहले? जो लोग वहां के थे वही परिचित थे। आज ये नेशनल न्यूज हो गया, इंटरनेशनल न्यूज हो गया कि भैया ये आया तो करंट अफेयर्स में आपने पढ़ लिया, लेकिन वो मंदिर तो सैकड़ों सालों से वहां मौजूद था, भारत की वो टेक्नोलॉजी मौजूद थी। इसीलिए मैंने गुरुकुल की क्लास में बोला था हम भारतीयों को पता बहुत कुछ है, हम जानते कुछ नहीं है। हम भारतीयों को पता बहुत कुछ है, हम जानते कुछ नहीं है। यही हमारी सबसे बड़ी समस्या है। हमारे देश में सवाल है, हमने उसको मंदिर कह दिया। अब कई लोग जो मंदिर नहीं जाते हैं या दूसरे धर्म को मानते हैं उनके लिए तो डिस्कार्डेड चीज होगी, लेकिन सवाल है वो भारत की धरोहर है। और सबसे मजेदार बात है वो टेक्नोलॉजिकली एनहांसमेंट है। हम भारतीयों को गर्व होना चाहिए कि आज जैसे बच्चे ने कहा खराद मशीन हो गया या फलाना चीज हो गया, भाई साहब ग्रेनाइट के पत्थरों को काटने के लिए इतनी बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी आई कहां से? ये टेक्नोलॉजी आई कहां से? ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब देखो जैसे हमारे यहां पूजा कुमारी जी हैं, ठीक है, ये भी थोड़ा सा मानसिक रूप से अभी तैयार नहीं यूपीएससी के लिए। इन्होंने पूछा एनसीईआरटी कब से पढ़ाएंगे? शुरू हो गई एनसीईआरटी, भवानी शुरू हो गई है, ठीक है, क्योंकि ये जो आप में से बहुत से बच्चे हर बैच में इसी तरह से थे, इसलिए मैंने एक आध साल पढ़ाना छोड़ दिया, क्योंकि क्या होता पढ़ाते पढ़ाते मैं थोड़ा रिसर्च में इतना गहरा चला गया कि जब इस तरह के बच्चे जो क्वेश्चन पूछते हैं तो मुझे थोड़ा आश्चर्य होता है। कारण ये होता है कि इनका मानसिक जो विकास हो रहा है वो अभी यूपीएससी से बहुत दूर है। मतलब इनको ऐसा पढ़ाया गया कि इनको पढ़ाने का तरीका होता है चैप्टर संख्या 1 लिखो, लिखो यह क्या कहता है। ये ना विषय को समझ पाते हैं, ना विषय की गहराई समझ पाते हैं, ये जानते ही नहीं कि इस एनसीईआरटी को हमें यूटिलाइज कैसे करना है। और एनसीईआरटी, जब शायद इन्होंने कल की क्लास भी ना देखी हो कि जहां पर आईएएस टॉपर कह रहा है कि एनसीईआरटी को हमें अवधारणाओं के रूप में लेके जाना पड़ेगा, बीटीएल में लेने जाना पड़ेगा, नहीं तो एनसीईआरटी बहुत लोग रट रहे हैं और उनसे कोई भी एक प्री का भी एग्जाम नहीं निकल रहा है। और क्यों मेरे क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में आते हैं ये तुम्हें थोड़ी देर में पता चल जाएगा। जैसे जैसे मेरा समय आगे बढ़ेगा, तुम जब पेपर देखोगे एग्जाम के, बोलोगे अरे यार तो सर ने पढ़ा रखा है, धड़ाधड़ क्वेश्चन होंगे। क्यों? उसके पीछे कारण है। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, तुम्हारे यूनिवर्सिटी या कॉलेज का एग्जाम नहीं है बेटा कि 5 साल का पेपर देके आईएएस बन जाओगे। थोड़ा ध्यान से समझो। तो पहले तो अपना माइंडसेट चेंज करो कि किसी भी, और बहुत अच्छी चीज है, कोई पढ़ा नहीं रहा आज की डेट में, जब भी आईएएस की तैयारी में जाओ किसी भी सब्जेक्ट को समझो, ये सब्जेक्ट क्यों है।
ये सब्जेक्ट हमें क्यों पढ़ा, एक आईएएस को हिस्ट्री क्यों पढ़ाई जा रही है? तुम मुझे बताओ क्या करोगी तुम आगे चल के, इतिहास पढ़ के क्या करोगी? तुम्हें पर्पस ही नहीं पता। और जब किसी को पर्पस ही नहीं पता, जैसे तुम निकल गई, तुम्हारी हालत कैसी है? जैसे मैं एग्जांपल देता हूं कई बार कि सर मुझे मौसी घर जाना है। हाँ बेटा मौसी घर जाना अच्छी बात है, मौसी बहुत याद आ रही है, हाँ अच्छी बात है। जैसे तुम कहते हो मुझे आईएएस बनना है, हमें एनसीईआरटी पढ़नी है, हाँ सर मुझे मौसी घर जाना है। बोले मौसी कहाँ रहती हैं? बोले नहीं पता मौसी कहाँ रहती है, लेकिन मुझे मौसी के घर जाना है। ठीक है, मुझे मौसी के घर जाना है। चलें आगे। हिस्ट्री हमें बहुत कुछ सिखाती है, हिस्ट्री हमें बहुत कुछ चीजों के बारे में बताती है। थोड़ा थोड़ा डिस्टर्बेंस हुआ फ्लक्चुएशन को लेके, राइट।